हेलो गाइस, गुड इवनिंग, कैसे हो? ठीक है, तो गाइस देखिएगा हमारा जो अब आज का जो चैप्टर रहने वाला है रीजनिंग में, वो रहने वाला है Syllogism, कथन निष्कर्ष का स्टेप नंबर थ्री और स्टेप नंबर फोर। तो गाइस ध्यान रखिएगा, आज का जो छोटे लेक्चर्स हैं मैंने छोटे बनाए हैं, ध्यान रखिएगा क्योंकि किसी कारणवश ये छोटे बने हैं। तो चलते हैं गाइस, हमारा आज का जो स्टेप नंबर थ्री है वो आपके सामने है। अगर हम गाइस स्टेप नंबर थ्री की बात करते हैं तो स्टेप नंबर थ्री के अंदर लॉजिकली जो अगर सोचे हम तो इसमें याद रखना है कि एक बार में, एक बार में केवल एक निष्कर्ष ही सत्य माना जाएगा। ध्यान रखिएगा, ये बात अपने को याद रखनी है कि एक बार में एक ही सत्य माना जाएगा। क्या निष्कर्ष? कैसे देखिएगा, आपको जैसे कथन लिख के दे दिया उसने, एग्जामिनर ने, कि कुछ ए बी हैं, फिर उसके बाद लिख के दे दिया कि कुछ बी सी हैं, और फिर लिख के दे दिया कि कुछ सी डी हैं। यानी आपको कथन लिख के दे दिया, उसके बाद गाइज आपको क्या लिख के दे दिया, निष्कर्ष लिख के दे दिया। और निष्कर्ष में क्या लिख के दिया उसने अपने को, कुछ सी डी व बी दोनों हैं, और फिर आपको लिख के दे दिया कुछ सी ए हैं, और एक लिख के दे दिया कि कुछ सी बी हैं। यानी कहने का मतलब ये हो गया गाइज कि आपको कथन दे दिया और उसके बाद क्या दे दिया, निष्कर्ष दे दिया, और आपको बताना है कि ये सही है या गलत है। तो गाइज कुछ बच्चे क्या करते हैं, इसको फटाफट करने के चक्कर में गलत कर देते हैं। मैंने आपको ऊपर लिख के दिया है कि एक बार में केवल एक निष्कर्ष को ही क्या माना जाएगा, सत्य माना जाएगा। कैसे देखिएगा, आप पहले इसका डायग्राम बनाएंगे हम। कुछ ए बी हैं तो कुछ ए क्या है, बी है। फिर कहा गया कुछ बी क्या है, सी है। फिर क्या कहा गया कि कुछ सी क्या है, डी है। ये लीजिए, यानी कुछ ए बी हैं, कुछ बी सी हैं और कुछ सी क्या है, डी हैं। अब गाइज उसने अपने को बोला कि कुछ सी डी और बी दोनों हैं। तो गाइज ये वाली बात देखो आप, क्या लिखा है, एक बार में केवल एक निष्कर्ष ही सत्य माना जाएगा। और यहां पर कहने लग गया ये कि कुछ सी ये रहे डी और बी दोनों हैं। तो गाइज आपको सबको पता है कि एक बार में निष्कर्ष क्या निकलता है, एक ही निकलता है। तो गाइज आपको पता लग गया कि ये वाली बात क्या हो गई, गलत हो गई, क्योंकि कुछ सी या तो डी होंगे या क्या होंगे, बी होंगे, इकट्ठे कभी भी हम नहीं कह सकते। तो ये बात अपनी क्या होगी, गलत। बच्चे इसको क्या करके आते हैं, सही। नेक्स्ट देखो, कुछ सी ए हैं। अब देखो कुछ सी ए हैं, ये रहा सी और ये रहा ए, तो दोनों दूर दूर पड़े हैं, तो इसका मतलब ये भी नहीं है। उसके बाद गाइज कुछ सी बी हैं। अब देखो ये रहा सी और ये रहा बी, तो कुछ सी तो बी है ना, तो इसका मतलब है ये बिल्कुल क्या हो जाएगा, सही हो जाएगा। तो यानी मेरा जो आंसर आएगा वो क्या आएगा कि थर्ड अनुसरण करता है, और बच्चों का वहाँ आंसर क्या आता है, फर्स्ट और थर्ड अनुसरण करता है। तो ये जितना इजी दिखने में है उतना ही पेपर के लिए क्या बन जाता है, हार्ड बन जाता है। तो गाइज इसको स्क्रीनशॉट में ले लीजिए, आपको पता लग जाएगा कि केवल एक बार में एक ही निष्कर्ष को क्या माना जाता है, सत्य माना जाता है। ये ध्यान रखिएगा। फिर हम इसी का एक अपवाद सीखते हैं, पहले स्क्रीनशॉट ले लीजिए। चलिए गाइज आपने स्क्रीनशॉट ले लिया है, हम चलते हैं हमारे अगले नियम के ऊपर। इसी के अंदर कि एक बार में एक निष्कर्ष सत्य मानते हैं, लेकिन कब ऐसा अपवाद आता है कि हमको ये सही भी मानना पड़ता है, तो वो अपवाद देख लीजिए गाइस, किसकी बात कर रहा है, यहां देखिएगा। कुछ ए बी हैं, कुछ बी सी हैं, कुछ सी डी हैं। कुछ ए बी हैं, कुछ बी सी हैं और कुछ सी क्या हैं, डी हैं। उसके बाद निष्कर्ष, अगर हम निष्कर्ष की बात करते हैं, यहां देखिएगा। अब गाइज यहां पे मैंने पिछले वाला क्वेश्चन सेम टू सेम लिख के दिया तो आपको पता लग गया कि सर ने सेम टू सेम लिखा है, लेकिन यहां पर मैं थोड़ा सा चेंज करूंगा अब आपके लिए, सिर्फ आपको बताना था इसलिए लिखा था मैंने। यहां पर मैं कुछ सी क्या लिखूंगा, ए लिखूंगा। इसको समझना है आपने, ये अपवाद है। बच्चा गलती से यहाँ पे रटता हुआ आता है ए बी बी सी तो सी डी, पढ़ता ही नहीं है कि यहाँ पे क्या लिखा हुआ है। तो यहाँ क्या लिखा हुआ है, ए। अब इसका डायग्राम बना लेते हैं पहले। कुछ ए बी हैं, कुछ बी सी हैं और कुछ सी क्या है, ए। अब कुछ सी ए है तो इसका मतलब है मैं इसको मिटोकर क्या कर दूं, इसको मिटोकर मैं अगर इस तरह से लिख दूं, ये लीजिए, तो क्या ये गलत है? क्योंकि कुछ बी सी भी हो गए और कुछ सी क्या हो गए, ए बी हो गए। तो दोनों बातें क्लियर हो गई, यानी इस क्वेश्चन में डायग्राम ऐसा बनेगा, ध्यान रखिएगा। और जिसके अंदर ये बात ध्यान रखना, यहाँ डी होता तो ये डायग्राम आगे की तरफ चला जाता, उसमें ये वाली बात क्या होती है, गलत होती है। मतलब एक ही निष्कर्ष सही माना जाएगा, दो दिए होंगे तो क्या माने जाएंगे, गलत माने जाएंगे। यहां देखिएगा, कुछ बी ए व सी दोनों हैं, कुछ ए सी है। अब आपको ये निष्कर्ष दे दिया गाइस, तो आप अब फटाफट इसको देखते ही गलत मत कर देना, ये बिल्कुल क्या है अब सही है। क्यों? क्योंकि अपने को पता है जो कथन में दे रखा है वो डायग्राम इस तरह बनेगा, और डायग्राम अगर इस तरह बनेगा तो इसमें तो आपको साफ-साफ पता लग रहा है कि बी ए भी है और बी सी भी है, हंड्रेड परसेंट है ना, इसलिए इसको क्या माना जाएगा, सही माना जाएगा। तो गाइज I hope कि आपको ये वाला स्टेप समझ में आया हो। स्टेप नंबर थर्ड कि एक बार में केवल एक निष्कर्ष ही क्या माना जाता है, सत्य माना जाता है। तो कुछ बी ए और सी दोनों हैं तो ये सही है, और कुछ ए सी हैं, ये देख लीजिए ये भी बिल्कुल क्या है, सही हैं। तो I hope कि आपको ये वाला पैटर्न समझ में आया होगा गाइज। इस पर हम एक क्वेश्चन और कर लेते हैं इसी लेवल पर, देख लीजिएगा आप सभी जने, सभी ने इसका स्क्रीनशॉट ये लीजिए, मैं साइड में रहता हूँ, स्क्रीनशॉट ले लीजिए आप सभी जने। तो चलिए गाइस देखना आप, अब स्टेप नंबर थ्री में ही मैं एक क्वेश्चन और दे रहा हूँ जिसका फटाफट आंसर आपने देना है डायग्राम बनाकर। देखते हैं कौन कौन देता है। सभी आम खट्टे हैं, सभी ने करना है गाइस, डायग्राम साथ साथ बना लीजिएगा। सभी आम खट्टे हैं, कुछ खट्टे अनार हैं, कुछ अनार खराब हैं, कुछ खराब खट्टे हैं, कुछ खराब क्या हैं, खट्टे हैं। फिर दिया गाइस अपने को निष्कर्ष, और निष्कर्ष में क्या दे दिया, कुछ खट्टे अनार व खराब हैं, कुछ खट्टे अनार व खराब दोनों हैं। ये लीजिए। उसके बाद लिखा कुछ आम खट्टे हैं, और उसके बाद लिख दिया सभी खराब अनार हैं, सभी खराब क्या हैं, अनार हैं। तो गाइस फटाफट इसका आंसर दे दीजिए आपने सबने अगर साथ-साथ डायग्राम बनाया है तो। यस गाइस, आज का लेक्चर छोटा होने वाला है, मैं पहले बता रहा हूँ आपको, किसी कारणवश छोटा किया है।
क्योंकि लाइटिंग प्रॉब्लम सबसे ज़्यादा यहाँ पे आ रही है, इस कारण से ये थोड़ा छोटा रखा है आज का लेक्चर। हाँ जी गाइज, कथन सभी आम खट्टे हैं, कुछ खट्टे अनार हैं, कुछ अनार खराब हैं, कुछ खराब खट्टे हैं। तो देखिए गाइज, यहाँ पर सभी आम खट्टे हैं, डायग्राम यही बनेगा। फिर बोला गया कुछ खट्टे अनार हैं, फिर बोला गया कुछ अनार खराब हैं, और फिर बोला गया कुछ खराब खट्टे हैं। तो गाइज ये वाला डायग्राम यहाँ की बजाय अगर मैं इस तरह से बना लूँ तो गलत नहीं रहेगा, इस तरह से, क्योंकि खराब अनार अपने अनार भी हैं और खट्टे भी हैं। तो देखिए कुछ खट्टे अनार व खराब दोनों हैं, तो कुछ खट्टे अनार व खराब दोनों हैं, तो बिल्कुल सही है या नहीं है, क्योंकि अपने को पता है दोनों आपस में जुड़े हुए हैं, तो ये सही हो जाएगा। कुछ आम खट्टे हैं, ये रहा आम और ये रहा खट्टे, अंदर से बाहर क्या होता है, सभी, सभी खराब अनार हैं, सभी खराब तो अनार नहीं है ना गाइज, कुछ हैं, तो ये वाला क्या हो जाएगा, गलत हो जाएगा। तो इसका मतलब मेरा जो आंसर होगा वो क्या होगा, फर्स्ट एंड सेकंड अनुसरण करता है। तो गाइज I hope कि आपको स्टेप नंबर थ्री बिल्कुल अच्छे से समझ में आया होगा। स्टेप नंबर थ्री में सिर्फ दो ही बातें याद रखनी है कि एक बार में एक निष्कर्ष को सही मानना है, लेकिन एक बार में अगर दो निष्कर्ष को सही मानना पड़ जाए तो उसके अंदर डायग्राम कुछ इस तरह का बनता है जिसमें ये वाली चीज़ पहले वाले से क्या रखती होगी, संबंध रखती होगी। तो गाइज इसका भी स्क्रीनशॉट ले लीजिए, अगर आपको पता है फिर तो मत लीजिएगा, अगर नहीं पता तो उतार लीजिए इसका स्क्रीनशॉट। और चलते हैं हम हमारे स्टेप नंबर फोर्थ की तरफ। हाँ जी गाइस, तो देखिएगा स्टेप नंबर जो फोर है हमारा वो है बेसिक संभावना। ध्यान रखिएगा, बेसिक संभावना और हाई लेवल संभावना दोनों में फ़र्क है। हम आज जो सीखने जा रहे हैं वो सीखेंगे बेसिक संभावना, कि पेपर में अगर क्वेश्चन आता है तो बेसिक संभावना किस तरह से पूछता है। तो देखिए गाइज, आपको पहले बता दें कि संभावना वाला जब भी चीज़ बनेगी तो उसके अंदर आपको हर प्रकार से सोचना पड़ेगा कि ये संभावना में है या नहीं है, और वो आपको चल के कहेगा कि इसकी संभावना होती है। जब इस तरह की बात लिखी होगी कि हो सकते हैं या संभावना बनती है, तभी आपको उस क्वेश्चन को संभावना में लेकर जाना है, अदरवाइज नहीं लेके जाना। क्योंकि संभावना के अंदर जो आप कथन में डायग्राम बनाते हो उसका उल्टा निष्कर्ष में चेक करते हो तो वो डायग्राम भी यहाँ पर बन सकते हैं। तो ये थोड़ा ध्यान से देखिए गाइज, यहाँ पर संभावना वाले थीम की अगर हम बात करते हैं तो कैसे क्वेश्चनों की बात होगी यहाँ पे बेसिक संभावना के अंदर। जैसे सबसे पहले क्वेश्चन लिखा गया सभी, यानी कथन की बात हो रही है यहाँ पर, सभी ए बी हैं। फिर कहा गया सभी बी सी हैं। फिर कहा गया कुछ सी डी हैं, और फिर कहा गया सभी ई डी हैं, सभी ई क्या हैं, डी हैं। उसके बाद गाइस अपने को दिया गया निष्कर्ष, ध्यान रखिएगा। और निष्कर्ष में क्या कहा गया, आज मैं आपको लिखकर डायरेक्ट नहीं बोल रहा हूं, मैं करवा रहा हूं क्योंकि ये चीज समझने वाली है, इसलिए ध्यान रखना। निष्कर्ष के अंदर अपने को क्या बोला गया, वे सभी, वे सभी ए जो सी हैं, वे सभी ए जो सी हैं ई भी हो सकते हैं, ई भी हो सकते हैं। उसके बाद गाइस आगे फिर लिखा गया कोई डी ए नहीं है, कोई डी क्या नहीं है, ए नहीं है। और उसके बाद लिख दिया अपने को कुछ सी ए है। ये आपको तीन निष्कर्ष दे दिए, यानी कथन आपके पास है, निष्कर्ष आपके पास है। अब आपको गाइस क्या बनाना है, इसका डायग्राम बनाना है। आप सबको पता है कि इसके अंदर वो वाली बात आ गई जो मैं बताना चाहता हूँ, बेसिक संभावना। हाई लेवल संभावना अलग होती है, उसको पूरे पैटर्न से समझेंगे। अभी बेसिक संभावना है तो ये आपके डायग्राम पर ही डिपेंड है, ध्यान रखिएगा। तो देखो गाइज, सभी ए बी हैं, ये सभी ए क्या है, ये सभी ए हो गए और ये क्या हो गए, बी हो गए। फिर बोला गया सभी बी क्या हैं, सी हैं। फिर बोला गया कुछ सी क्या हैं, डी हैं, कुछ सी क्या है, डी। और फिर बोला गया सभी ई क्या है, डी। तो गाइस डायग्राम ये वाला बनेगा, ध्यान रखना। सभी ई क्या है, डी है, ये ध्यान रखना। ये इसके अंदर से नहीं आएगा क्योंकि इसने बोला है सभी ई डी हैं। तो गाइस I hope कि आपको ये चीज़ क्लियर हुई हो, यस या नो। अब अपने को सिर्फ उधर जाना है, ये देखिएगा, वे सभी ए, ये रहे ए, वे सभी ए जो सी हैं। तो आपको सबको पता है गाइस कि अंदर से बाहर की तरफ जाएंगे तो सभी वाली बात भी सही होती है और कुछ वाली बात भी सही होती है। तो ये यही तो कह रहा है, वे सभी ए जो क्या हैं, सी हैं, ई भी हो सकते हैं। तो वे सभी ए जो सी हैं वो क्या हो सकते हैं, ई हो सकते हैं। तो हमें पता है वैसे तो ये दूर दूर पड़े हैं, लेकिन हमें पता है संभावना में तो हो सकते हैं या नहीं, और ये संभावना की बात ही कर रहा है कि हो सकते हैं क्या, तो हम कहेंगे यस सर हो सकते हैं, ये ध्यान रखिएगा। उसके बाद कोई डी ए नहीं है। अब देखिए ये रहा डी और ये रहा ए, तो डी का वास्तव में तो ए से कोई संबंध नहीं है, लेकिन आप इसको सही नहीं कह सकते क्योंकि मैंने आपको स्टेप नंबर सेकंड में बताया है कि डी का ए से लिंक कथन में कहीं पर भी ये नहीं कहा गया कि नहीं है। तो अपने को पता है कि हो भी सकता है और नहीं भी हो सकता है। तो अगर हो भी सकता है और नहीं भी हो सकता है तो यहाँ पे ऐसी लाइन ढूंढो जहाँ पे लिखा हो कुछ डी ए हैं और कोई डी ए नहीं है। पर यहाँ पे सर यहाँ पे लिखा हुआ है कोई डी ए नहीं है, डी ए है, ये कहीं पर भी लिखा हुआ नहीं है, तो इसलिए इसको क्या माना जाएगा, गलत माना जाएगा। क्योंकि अगर यहाँ पे लिखा होता कुछ डी ए है तो ये स्थिति कहाँ चली जाती, यहाँ में चली जाती, लेकिन अब यहाँ में नहीं जाएगी क्योंकि अकेला सिचुएशन है तो गलत होगा। कुछ सी ए हैं, ये रहा सी और ये रहा ए, तो बाहर से अंदर की तरफ आएंगे तो क्या होता है गाइज, कुछ, इसका मतलब है तीसरा बिल्कुल क्या हो जाएगा, सही हो जाएगा। तो गाइज I hope कि आपको स्टेप नंबर जो फोर्थ था उसका जो बेसिक संभावना थी वो ये वाला समझ में आया होगा। अभी हम और करते हैं क्वेश्चन आपके सामने होंगे, एक बार आप देख लीजिए कि ये चीज़ समझ में आ गई कि नहीं आई। ये चीज़ ध्यान रखिएगा क्योंकि संभावना में दूर दूर पड़ी हुई चीज़ भी क्या होती है, सही होती है अगर वो खुद चल के कहता है कि हो सकते हैं। अगर यहाँ पे हो सकते हैं नहीं लिखा होता तो वो क्या होती, गलत होती, क्योंकि एक बार में दो निष्कर्ष क्या होते हैं, गलत होते हैं। अब चलते हैं हमारे अगले क्वेश्चन के ऊपर कि और कैसा क्वेश्चन बन सकता है इसके अंदर। देखिएगा इस यहां पर लिखा हुआ आपको कथन के रूप में कुछ ए बी हैं, सभी बी सी हैं, सभी सी डी हैं, कोई डी ई नहीं है, और लास्ट में लिख दिया कुछ ई एफ है, कुछ ई क्या है, एफ है। ये आपको कथन दे दिया। उसके बाद गाइज आपको दे दिया निष्कर्ष। देखिएगा अगर हम निष्कर्ष की बात करते हैं तो निष्कर्ष के अंदर अपने को दिया कुछ एफ, कुछ एफ डी नहीं है, कुछ एफ डी नहीं है, कुछ डी ए हैं, सभी एफ के ए होने की संभावना है, कुछ डी के एफ होने की संभावना है। तो इस तरह से गाइस बेसिक संभावना ऐसी आएगी, और जो हाई लेवल संभावना है उसको मैं पूरे डायग्रामेटिकल ढंग से समझाऊंगा आपको कि हाई लेवल संभावना में कैसा आता है कि निश्चित संभावना है या कह देता है कि संभावना हो सकती है, तो वहाँ पर थोड़ा सा टिपिकल पॉइंट होगा। तो अभी तो हमने सिर्फ सीखा है बेसिक संभावना, जो दूर दूर पड़ी होती है उसको हम किस में लेके चलते हैं, संभावना में लेकर चलते हैं। तो अब देखिए गाइस आपके सामने है, इसका डायग्राम बनाते हैं। कुछ ए बी हैं, यहाँ बना देते हैं, कुछ ए बी हैं, सभी बी सी हैं, सभी सी डी हैं, सभी सी क्या है, डी हैं, कोई डी ई नहीं है, कोई डी क्या नहीं है, ई नहीं है, और लास्ट एंड फाइनल कुछ ई क्या है, एफ है, कुछ ई क्या है, एफ है। तो गाइज आपके सामने डायग्राम हमारा तैयार है। अब अपने फटाफट देखते हैं। सबसे पहले लिखा है कुछ एफ डी नहीं है, और ये भी संभावना ही है गाइस, ध्यान रखिएगा। जब कुछ में लिखा होता है और नहीं में दिया होता है तो यहाँ देखिए आप, इसने बोला कुछ एफ डी नहीं है, अपने को पता है कोई भी डी क्या नहीं है, ई नहीं है। अब इस एफ का हिस्सा इस ई के अंदर इतना इतना आ रहा है या नहीं आ रहा है, अपने माइंड में एक बात आ रही है, यस सर आ रहा है। अगर एफ का इतना इतना हिस्सा ई में आ रहा है तो नेचुरल सी बात है एफ का ये वाला जो हिस्सा है ये ना तो डी होगा, ना सी होगा, ना बी होगा। यस या नो? क्योंकि अपने को पता है ई का संबंध डी के साथ नहीं है। अगर ई का संबंध डी के साथ नहीं है तो सी के साथ भी नहीं है, बी के साथ भी नहीं है, तो इतना इतना संबंध एफ का किसी के साथ नहीं होगा। यस या नो? और यहाँ पर भी क्या बोल रहा है, कुछ एफ डी नहीं है, तो कुछ ये वाला जो एफ है ये डी नहीं है ना, तो इसका मतलब है ये वाली बात क्या हो जाएगी, सही हो जाएगी। और बच्चे यहाँ पर क्या दे के आते हैं, गलत दे कर आते हैं। I hope कि आपको समझ में आ गया होगा। तो फटाफट एक लाइक के साथ बता दीजिए कि यस सर हमें समझ में आ गया है। नेक्स्ट सिंपल क्वेश्चन है, कुछ डी ए है, बता दीजिए कुछ डी ए है, बिल्कुल सही है सर, है। नेक्स्ट, अब देखिए संभावना फिर आ गई। अब देखिए इसने क्या बोला है, सभी एफ के, पहले एफ पकड़ो, एफ ये रहा, सारा एफ ये रहा, ठीक है जी। ये कह रहा है सभी एफ के ए होने की संभावना है, सभी एफ के ए होने की संभावना है। अगर मैं इस पूरे एफ को उठाकर, इस पूरे एफ को उठाकर मैं किस में रखता हूं, ए के अंदर रखता हूं। ये लीजिए, ये रख दिया मैंने। इस पूरे एफ को उठाकर मैंने कहां रख दिया, इसमें रख दिया, और इसमें कुछ हिस्सा किसका है, ई का। तो इसका मतलब ये हुआ कि उधर उधर वाला हिस्सा डी के साथ अटैच नहीं कर रहा ना, तो इस एफ को उठाकर मैं पूरे का पूरा किस में ला के रख सकता हूं, ए में ला के रख सकता हूं कि नहीं रख सकता हूं। तो मैंने रख दिया है और रख दिया है, तो इसका मतलब है सभी एफ के ए होने की संभावना है या नहीं है, तो हम कहेंगे यस सर है। ध्यान रखिएगा सभी एफ के ए होने की क्या है, संभावना है, क्योंकि मैंने ये पूरा उठाकर भी अगर यहाँ रख दिया तो भी वो अटैच नहीं हो रहा डी के साथ, सी के साथ और बी के साथ। ये थोड़ा सा आप ध्यान रखोगे क्योंकि ये कुछ में है तो इधर वाले में नहीं भी हो सकता, तो इसलिए ये चीज़ क्या हो जाएगी, संभावना में सही। अच्छा गाइज एक बात और पूछ लूँ मैं आपसे, सभी ए के एफ होने की संभावना है, फटाफट बताओ, सभी ए के एफ होने की संभावना है, ये गलत है या सही है? फटाफट बताओ कमेंट बॉक्स में, मैं आपको लाइव चैट में बताता हूं कि गलत है कि सही है। सभी ए के एफ होने की संभावना है, यस, सभी ए के एफ होने की। तो सोचो गाइज आप फटाफट, अगर मैं पूरे के पूरे ए को उठाऊंगा और पूरे के पूरे ए को उठा के अगर मैं इसमें रखूंगा तो आप सबको पता है कि ये जो इतना इतना हिस्सा है ए का, ये डी में भी है, सी में भी है और बी में भी है, तो वो भी तो वहाँ जाएगा। तो आप कैसे कह दोगे कि सभी ए के एफ होने की संभावना है? यस या नो? क्योंकि हमें पता है कि यहाँ पर ये चीज़ क्लियर है। यस या नो? तो गाइज फटाफट आपने बता देना है ये चीज़ कि सभी एफ के ए होने की संभावना तो आपको पता लग गई है, लेकिन क्या सभी ए के एफ होने की संभावना है या नहीं, ये आपको बता देना है अपने कमेंट बॉक्स में। चलते हैं आगे। कुछ डी के एफ होने की संभावना है। देखिए गाइज, कुछ एफ के, कुछ डी के एफ होने की संभावना है। तो देखिए गाइज, कुछ डी के एफ होने की संभावना है या नहीं, तो डी ये रहा और एफ ये रहा। तो आपको पता है कि पूरे हिस्से डी का संबंध किसके साथ नहीं है, ई के साथ नहीं है। तो अपने को पता है एफ के साथ तो हो भी सकता है और नहीं भी हो सकता है। तो हम कह सकते हैं क्या, हम ये कह सकते हैं कि कुछ डी के एफ होने की क्या है, संभावना है, क्योंकि ये डी पूरे का पूरा किस में चला जाएगा, एफ में जा सकता है, लेकिन कुछ के रूप में जाएगा, सभी के रूप में नहीं जाएगा। I hope कि गाइज आपको पता लग गया होगा कि कुछ डी के एफ होने की भी क्या है, संभावना है। तो I hope कि आपको आज का सेशन अच्छा लगा हो, लेकिन संभावना अभी ख़त्म नहीं हुई है गाइज, ध्यान रखिएगा। संभावना का हाई लेवल जो पार्ट है वो हम आगे पढ़ेंगे। आज का जो पार्ट था वो बेसिक संभावना पर डिपेंड था, जिस हो सकता है कि आपको कुछ सही समझ में नहीं आया हो, लेकिन कल के पार्ट में I hope कि आपको ये समझ में आएगा। तो, तो गाइज आपको बता देना है कि आपको कैसा लगा आज का सेशन। अगर नहीं भी समझ में आया है कुछ बातें तो गाइज रिवाइंड कर लीजिएगा, और अगर फिर भी नहीं समझ में आता है तो गाइज कल का जो चैप्टर हमारा रहने वाला है, यानी मंडे का जो चैप्टर रहने वाला है, वो बहुत ही इंपॉर्टेंट है, क्योंकि वो एक ही स्टेप करवाऊंगा और पूरे लमसम लमसम आप ये मानिए 30 से 35 मिनट का होने वाला है। तो गाइज तब तक के लिए अलविदा।